हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की video RBSE board class twelfth English compulsory के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपको मिलने वाला है इंग्लिश कंपलसरी का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के जो छोटे क्वेश्चन हैं ऑब्जेक्टिव टाइप और साथ में जो ग्रामर सेक्शन है इसको अपन सॉल्व भी करने वाले हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे डाल दी गई है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपका ये पेपर सबसे पहले कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस है। उसके बाद देखिए सेक्शन ए रीडिंग सेक्शन है, इसमें अनसीन पैसेज दिया हुआ होगा जो कि नौ नंबर का होगा। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको क्लास में भी बता चुका हूँ कि आपका जो पेपर रहने वाला है मेन एग्ज़ाम जो इंग्लिश कंपलसरी का होने वाला है, उसमें एक पैसेज पर्सनैलिटी से संबंधित आने की संभावना है। कोई भी पर्सनैलिटी हो सकती है, जैसे स्वामी विवेकानंद, एपीजे अब्दुल कलाम। तो इन पर्सनैलिटी से संबंधित जो पैसेज है इनको आप अच्छे से ज़रूर तैयार करके जाइएगा। पहला जो पैसेज होगा ये नौ नंबर का होगा। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो ये इस तरह का पैसेज होगा। उसके बाद देखिए ये नीचे क्वेश्चन दे रखे हैं और लास्ट में देखिए सेम एज वर्ड भी इसके दे रखे हैं। तो इसमें आप देख सकते हो। पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल है मेरा Sajid Sir badet, उससे आप डाउनलोड कर सकते हो। देखिए दूसरा जो पैसेज है ये भी अनसीन पैसेज है और इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो छः मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आप देख सकते हो आपके सामने <coughs> सामने है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स सेक्शन बी जो कि राइटिंग का रहने वाला है। सबसे पहले देखिए चार नंबर का शॉर्ट कंपोजिशन है जो कि फिफ्टी वर्ड्स के अंदर आपको लिखना है। और शॉर्ट कंपोजिशन में एक नोटिस है ब्लड डोनेशन कैंप पे और ऑप्शन में आपको फॉर्मल रिप्लाईज रिफ्यूजिंग है जो कि बर्थडे पार्टी के ऊपर है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स लेटर की अगर बात करें तो ये लाउड स्पीकर से संबंधित लेटर है जो कि एक ऑफिशियल लेटर है। और ऑप्शन में जो क्वेश्चन है वो देखिए एप्लीकेशन फॉर जॉब है जो कि किसके लिए चाहिए, एक इंग्लिश लेक्चरर के लिए, यानी कि आपको जॉब के लिए एप्लीकेशन लिखनी है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रिपोर्ट राइटिंग के अंदर जो कि मैं क्लास में भी आपको बार बार बता चुका हूँ, राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक गेम टूर्नामेंट जो कि आपकी पंचायत में हेल्ड किए गए, उसके बारे में आपको रिपोर्ट लिखनी है। और ऑप्शन में जो देखिए आप देख सकते हो ट्रांसलेशन करना है हिंदी के अंदर और ये पाँच नंबर का होगा। अब सेक्शन बी सी देखिए स्टूडेंट्स ग्रामर सेक्शन है। तो ग्रामर सेक्शन में आपको बता देता हूँ, जैसे द टीचर सेज, इसका क्या हो जाएगा, the teacher says that every subject is important, A आ जाएगा। दूसरे में देखिए, a person who remains a student has deep knowledge. अगला देखिए, Harshit is running fast to catch the bus. उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं अपन, the patient had died before the doctor came, तो पेशेंट है वो मर गया डॉक्टर के आने से पहले, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए question number seven, question number seven की स्टूडेंट्स बात करें तो इसका देखिए किस तरह से आप करोगे। English is very difficult, I can't speak it, तो टू और टू का यूज़ करना है, तो English is too difficult to speak, इसका यानी कि आप कर दोगे। उसके बाद व्हेन का से आप वाक्य को जोड़ोगे तो व्हेन से भी स्टार्ट करते हो, व्हेन आई गोट अप, उसके बाद कोमा लगाइए, द सन रोज, ये हो जाएगा। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स फ्रेजल वर्ब की अगर बात करें तो आगे phrasal verb, what time does your father in the morning, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, what time does your father get up, कितने बजे आपके फादर है वो उठते हैं मॉर्निंग में, जो कि मैंने आपको इम्पोर्टेंट बताई थी, उन्हीं इम्पोर्टेंट फ्रेजल वर्ब में से है। अगला देखिए, Rani put out the light and went to sleep, ये भी इम्पोर्टेंट बताई थी और ये भी इसके अंदर है। देखिए अब आगे देखिए, it is twelve eight noon, noon से पहले यानी कि एट यानी कि बताया था मैंने। अब देखिए the lion jumped into the wall, तो यहाँ पे गति हो रही है तो किसका हो जाएगा, इनटू का हो जाएगा, तो into the well, sorry the lion jumped into the well. तो ये दोनों एग्जाम्पल मैं ऑलरेडी आपको क्लास में करवा चुका हूँ, उन्हीं में से ये पूछा गया है। अब देखिए student section D textual question answer, जो कि ये देखिए स्टेंजा दे रखा है, एक एन एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम से है और दूसरा है थिंग ऑफ ब्यूटी से। और ये जो दोनों स्टेंजा जो बताए थे ये मैंने इंपॉर्टेंट बताए थे और ये दोनों ही स्टेंजा इस क्वेश्चन पेपर के अंदर है, आप देख सकते हो। और स्टूडेंट्स आगे देखिए ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव वर्ड्स के अंदर आपको लिखना है रोड साइड स्टैंड पे कि why do some car owner stop at the stand, stand पे क्यों रोकते हैं कार ओनर, कीपिंग क्वाइट से कि अर्थ हमें क्या टीच करती है। उसके बाद देखिए अगला, where was the poetess going and with whom, किसके साथ जा रही थी। आगे देखिए कि how was the Gandhi ji able to influence lawyers, eighty words में देखिए। उसके बाद करेक्टर स्केच रेड ट्रैप सेलर का। उसके बाद आप देख सकते हो एट्टी वर्ड्स के अंदर ही है डेरी का करेक्टर स्केच और टाइगर किंग ने अपनी फुल फुल जो वो थी कैसे उसको यानी कि पूरा यानी कि किया। उसके बाद देखिए छोटे क्वेश्चन है, What are the views of people about interview, interview से संबंधित लोगों की क्या विचार है। डगल्स कैसे डिटरमाइन हुआ अपने फियर पे जीतने के लिए। डॉक्टर सदाऊ कौन थे, उसका घर कहाँ था। What kind of person was Evans, Evans किस टाइप का पर्सन था। अब देखिए उसके बाद सीन पैसेज आपके सामने है, सीन पैसेज के क्वेश्चन आंसर भी आपके सामने है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स लास्ट जो पर्सन है ऑब्जेक्टिव टाइप विस्तार से, जो कि छः मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो नरेटर है वो द थर्ड लेवल में कितने लेवल बताता है, थ्री लेवल बताता है, बाकी सब क्या बताते हैं, टू लेवल बताता है। नरेटर कौन है इसमें, चार्ली। अगला देखिए the single cell plant Antarctica में उसका क्या, वो कौन सा है, फाइटोप्लैंक्टन, जो कि क्या है phytoplankton, grass the grass of the sea है। अगला देखिए the wizard was a tiny little old man, जादूगर कौन था, एक छोटा सा यानी कि दिखने वाला, छोटा ठिंगना दिखने वाला ओल्ड मैन। अगला देखिए how many students were there in Evans class, Evans की क्लास में कितने स्टूडेंट्स थे, इवांस अकेला था तो इवांस हिमसेल्फ आ जाएगा। उसके बाद देखिए what does Derry like to hear, Derry क्या सुनना पसंद करता है, Derry sound of rain on roof, यानी कि बारिश की जो बूंदें हैं, आवाज़ है जो कि छत के ऊपर गिरती है, वो उसे सुनना अच्छा लगता है। अब अगला देखिए the name of Sadau's wife is, Sadao की वाइफ का नाम क्या था, हाना था। तो स्टूडेंट्स इस तरह का आपके ये पेपर रहा। उम्मीद करता हूँ इस पेपर से खूब सारे क्वेश्चन आपको अपनी वार्षिक परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा ताकि नई वीडियो जैसे ही चैनल पे अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। Thank you very much.